Hey guys, welcome back to my YouTube channel Riddhi boutique. Friends, आज हम ये beautiful sleeves design बनाना सीखेंगे, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। यह स्लीव्स आजकल बहुत ही फैशन में चल रही है फ्रेंड्स, और यह पार्टी वेयर लुक भी देती है। आप सिंपल ब्लाउज में भी इसे बनाकर पार्टी वेयर लुक दे सकते हैं। तो इसे बनाना कैसे है और इसमें कितना मेजरमेंट लेना है कपड़े का, वो सब मैं आपको आगे वीडियो में बताने वाली हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक फैब्रिक लिया हुआ है जिसकी चौड़ाई है छह इंच की और इस फैब्रिक की लंबाई मैंने ली है 48 इंच, जो कि फोर फोल्डिंग में है, तो यह 12 इंच आ रहा है। तो इसे ओपन करने के बाद यह टोटल फैब्रिक 48 इंच का है। तो देखिए इस तरीके से यह पूरा लंबा है। तो इसे हमें साइड से इस तरीके से फोल्ड कर लेना है। अगर आपके पास पीको मशीन है तो आप इस पर पीको भी लगा कर ले सकते हैं, या फिर इस तरीके से बारीक फोल्ड कर देंगे तो भी इस डिजाइन का लुक बहुत ही सुंदर आता है। दोनों साइड से फोल्ड करने के बाद अब हमें इसके सेंटर पर सिलाई लगानी है। तो सेंटर पर सिलाई लगाने के लिए सबसे पहले हमें इस तरीके से सेंटर बना लेना है और उसके बाद बड़े टाके की सिलाई लेनी है फ्रेंड्स, और पीछे से थोड़े से कपड़े को खींचते हुए लीजिए ताकि सिलाई के टाके थोड़े बड़े आना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से पूरा सीधे में हमें सेंटर पर सिलाई लगाकर ले लेनी है और उसके बाद हमें किसी भी एक धागे को ऊपर या नीचे, किसी भी एक धागे को इस तरीके से खींचकर रफल तैयार करनी है। आप चाहे तो छोटी-छोटी प्लेट्स लगाकर भी रफल तैयार कर सकते हैं, लेकिन इस तरीके से खींचने पर हमारे रफल बहुत ही सुंदर तैयार होते हैं। तो देखिए इस तरीके से हमने रफल तैयार कर लिया है। अब ब्लाउज पर हमने आर्मोल पर फिनिशिंग पहले से ही दे रखी है, जैसे कि हम स्लीवलेस ब्लाउज पे देते हैं, और जो भी हमने सेंटर की सिलाई लगाई थी उस सिलाई पर ही हमें अब दूसरी सिलाई लगानी है। बस ध्यान ये रखना है कि वो सिलाई हमारे आर्मोल के बिल्कुल किनारे पर आनी चाहिए, मतलब आधी स्लीव्स हमारी बाहर की तरफ होनी चाहिए और आधी स्लीव्स हमारी अंदर की तरफ होनी चाहिए आर्मोल से। तो देखिए बिल्कुल ए टू जेड हमारी पूरी परफेक्ट स्लीव्स हुई है। अगर आपकी स्लीव्स कम या ज़्यादा होती है तो आप थोड़े से रफल को खोल लीजिए या फिर और पास-पास में रफल तैयार कर सकते हैं। तो देखिए हमने दोनों तरफ से स्लीव्स के रफल रेडी कर लिए हैं और उसे अटैच भी कर दिया है। अब हम इसकी फिटिंग कैसे करेंगे वो देख लेते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमें सेंटर को अच्छे तरीके से मिलाकर ले लेना है और उसके बाद हमें सीधे पर एक सिलाई लगानी है पहले, और उसके बाद हमें पलट कर फिटिंग की सिलाई लगानी है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि जो हमने रफल लगाए हैं वो फोल्ड नहीं होना चाहिए, अंदर की तरफ जो कपड़ा आया था वो अंदर की तरफ ही होना चाहिए। उसके बाद इस पर हमें फिटिंग की सिलाई लगाकर ले लेनी है। जैसे कि हम स्लीवलेस ब्लाउज में फिटिंग देते हैं फ्रेंड्स, सेम उसी तरीके से हमें इस ब्लाउज पर भी फिटिंग देनी है। एक साइड से मैंने इस पर चैन अटैच कर दी है और कुछ इस तरीके से हमारे ब्लाउज का फाइनल लुक आया है। सो गाइस, उम्मीद करती हूँ आपको यह वीडियो समझ आया होगा। अगर कोई भी डाउट होता है तो प्लीज़ आप मुझे comment करके ज़रूर बताएं।
और इसी तरीके के आसान वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती हूँ, तो प्लीज़ अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।